UEFA Champions league की क्वार्टर फाइनल लाइनअप तय होने के बाद अब दुनिया भर की निगाहें Juventus और Barcelona क्लब की टीमों की ओर टिक गई हैं। Juventus की टीम को जहां नीदरलैंड की एक टीम Ajax से खेलना है क्वार्टर फाइनल में, तो वहीं Barcelona की टीम को खेलना है इंग्लैंड की टीम Manchester United से। ये दोनों टीमें बहुत तगड़ी हैं और ये मुकाबले भी बहुत ही संघर्षपूर्ण होने की उम्मीद है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ के दोनों के दिग्गजों की, तो दिग्गज खिलाड़ियों की अगर हम बात करें तो Barcelona का पूरा भरोसा जो है Lionel Messi पर है, जो पूरी तरह से अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। और वहीं Juventus की अगर हम बात करें तो Cristiano Ronaldo उसके स्टार खिलाड़ी हैं। इन दोनों खिलाड़ियों ने अभी हाल ही में अपनी Hat-trick पूरी की और Hat-trick भी जो है ये कुछ खास थी क्योंकि ये पचासवीं Hat-trick थी इन दोनों खिलाड़ियों की। Lionel Messi ने जहां Sevilla, जो कि स्पेनिश लीग में वो उतरे थे, Sevilla टीम के खिलाफ, वहां उन्होंने Hat-trick को अंजाम दिया था। और वहीं Cristiano Ronaldo ने Atletico Madrid के खिलाफ अपनी Hat-trick को अंजाम दिया। दरअसल जो rivalery या प्रतिद्वंदिता कभी Joe Frazier और Mohd. Ali की हुआ करती थी, ब्योन Borg और John McEnroe की हुआ करती थी, या फिर क्रिस एवर्ट लॉयड और मार्टिना नवरात्रिलोवा की होती हुआ करती थी, या फिर आज के युग की अगर हम बात करें तो रफाएल Nadal और रोजर Federer के बीच में जो rivalery देखने को मिलती थी, वैसी ही rivalery या वैसी ही प्रतिद्वंदिता इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में दे, देखने को मिलती है, यानी Lionel Messi और एक दूसरी तरफ Cristiano Ronaldo. वैसे आमतौर पर देखा गया है कि जब खिलाड़ी उम्र दराज होने लगता है और जैसे जैसे वक्त बीतता है उसके खेल में गिरावट आनी शुरू हो जाती है, लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों के साथ कुछ उल्टा है। अगर हम Lionel Messi की बात करें तो उन्होंने पिछले दिनों जो गोल किया था लियोनी लियोन टीम के खिलाफ, तो वहाँ उन्होंने करीब अपने जो Champions League में अपने गोल की संख्या को 108 तक पहुँचा दिया था। लेकिन Cristiano Ronaldo तो अपने गोल की संख्या जो है Champions League में 120 को भी पार कर चुके हैं, यानी 125 के आसपास पहुंचने वाले हैं। हालांकि ये दोनों ही खिलाड़ी अपनी अपनी टीमों को वर्ल्ड कप नहीं जिता पाए हैं, लेकिन इसके बावजूद इनकी तुलना Pele और Maradona जैसे महान खिलाड़ियों से की जाने लगी है। एक बहुत बड़ा वर्ग है जो मानता है कि वो Pele से कम नहीं है या ये दोनों खिलाड़ी जो हैं Maradona से कम नहीं है। हालांकि जिन्होंने उस दौर को देखा है वो मानते हैं कि दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। इन दोनों टीम खिलाड़ियों के बीच में यदि प्रतिद्वंद्विता की बात करें, खेल के निखार की बात करें, अक्सर दोनों खिलाड़ी आमने सामने होते हैं और इनके बीच में कड़ी टक्कर देखने को मिलती है। अब दुनिया भर के Football प्रेमी यही चाहेंगे कि Champions League में Juventus का मुकाबला Barcelona क्लब से हो फाइनल में, ताकि दोनों खिलाड़ियों की प्रतिद्वंदिता एक ही मैदान पर देखने को मिले। अगर आप मेरी इन सब बातों से इत्तेफाक रखते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।